हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूँ आपका होस्ट ब्रह्मदेव। फ्रेंड्स, सीड्स यानी बीजों से पौधों को ग्रो करना, उसे बड़ा होते हुए एक मैच्योर प्लांट में कन्वर्ट होते हुए देखना, एक gardener के द्वारा की गई कड़ी मेहनत और सार्थक प्रयास का एक अनुपम उपहार होता है। seed germination यानी बीजों के उगने की प्रक्रिया वैसे तो बीजों को मिट्टी में दबाने से ही शुरू हो जाती है, लेकिन केवल इतना ही काफ़ी नहीं है। seed germination के लिए हवा, पानी, रोशनी और सही तापमान के अलावा एक ऐसे potting mix की ज़रूरत होती है जो सीड्स को germination के अनुकूल माहौल देने के अलावा उगते हुए नन्हे सीडलिंग्स की ग्रोथ को पूरी तरह सपोर्ट करने वाला हो। साधारण गार्डन सॉइल को seed germination के लिए सीधे तौर पर उपयोग नहीं किया जा सकता है, क्योंकि उसके काफ़ी भारी होने के अलावा उसमें फंगस स्पोर्स, हार्मफुल पैथोजेंस और खरपतवार के बीजों के होने की पूरी संभावना रहती है। इसके अलावा नॉर्मल potting mix जिसे हम लोग प्लांट्स को ग्रो करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, वह भी seed germination के लिए सूटेबल नहीं होता, क्योंकि उसमें ज़रूरत से ज़्यादा न्यूट्रिशन पाया जाता है। जबकि germination के शुरुआती स्टेज में सीडलिंग्स को किसी भी एक्सटर्नल न्यूट्रिशन की कोई खास आवश्यकता लगभग ना के बराबर होती है। इसलिए seed germination में अधिकतम सफलता के लिए एक अच्छे seed_starter mix का उपयोग करना बेहद ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको seed germination के लिए seed_starter potting mix की दो बेहतरीन रेसिपीज़ बताने के साथ उन्हें तैयार करने का पूरा प्रोसेस भी बताऊंगा। लेकिन उसके पहले एक अच्छे seed_starter mix में जो खासियत होनी चाहिए उसे जान लीजिए। एक अच्छे seed_starter mix को फाइन और यूनिफॉर्म टेक्सचर वाला होना चाहिए, यानी उसके पार्टिकल्स का आकार छोटा और लगभग एक जैसा होना चाहिए। इसलिए seed_starter mix बनाते समय हम लोग ऐसे हर पॉटिंग मीडिया को छन्नी की मदद से छान लेंगे जिनका स्ट्रक्चर एक जैसा नहीं है, यानी जिनमें छोटे बड़े हर तरह के पार्टिकल्स मौजूद हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, इस कोकोपीट को छन्नी की मदद से छानने के बाद जो एक जैसे आकार वाले पार्टिकल्स हैं वो अलग हो गए हैं और उन्हें ही हमें इस्तेमाल में लेना है। फिल्टरिंग के इस प्रोसेस से बड़े और अनइवन साइज़ वाली हर चीज़ अलग कर ली जाती है और उनका उपयोग potting mix की उस रेसिपी में किया जा सकता है जिनका इस्तेमाल हम प्लांट्स ग्रो करने के लिए करते हैं। seed_starter mix को हल्का और हवादार भी होना चाहिए ताकि समय के साथ उसमें कॉम्पैक्टिंग ना हो और सीड्स को germinate करने के लिए ऑक्सीजन की पर्याप्त मात्रा मिलती रहे।
एक अच्छे सीड स्टार्टर में अच्छी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होने के साथ उसे ढीला ढाला भी होना चाहिए ताकि वाटर को होल्ड करने के बावजूद भी वह सॉगी ना हो। एक अच्छा सीड स्टार्टर मिक्स हर तरह के पेस्ट्स, डिजीज़ और weed seeds यानी खरपतवार के बीजों से मुक्त होने के अलावा लो फर्टिलिटी वाला भी होना चाहिए, यानी उसमें न्यूट्रिएंट्स की मात्रा काफ़ी कम होनी चाहिए। फ्रेंड्स, अब मैं आपको सीड स्टार्टर मिक्स की पहली रेसिपी बताता हूँ। यह रेसिपी सॉइललेस है, यानी इसमें गार्डन सॉइल का इस्तेमाल नहीं किया गया है। इसके अलावा यह काफ़ी हल्की भी है क्योंकि इसमें इस्तेमाल किए गए सारे इंग्रेडिएंट्स हल्के हैं। इस रेसिपी में पहला ग्रोइंग मीडिया है कोकोपीट। जैसा कि मैंने पहले बताया कि छान कर अलग किए गए कोकोपीट के फाइन पार्टिकल्स को यूज करना है, तो इस फिल्टर्ड कोकोपीट को लेना है 50% की मात्रा में, यानी 10 बराबर भागों में 5 भाग। आप सभी जानते हैं कि कोकोपीट एक बेहतरीन सॉइललेस ग्रोइंग मीडिया है जो काफ़ी हल्का और स्पॉन्जी होता है और वाटर को होल्ड करने के बावजूद भी सॉगी नहीं होता है। इस रेसिपी का दूसरा इंग्रेडिएंट है परलाइट। यह भी एक सॉइललेस ग्रोइंग मीडिया है और बहुत ही हल्का होता है, इसलिए इसे फिल्टर करने की ज़रूरत नहीं है। यह सीड स्टार्टर मिक्स के ड्रेनेज को इम्प्रूव करेगा। परलाइट को लेना है 20% की मात्रा में, यानी 10 बराबर भागों में 2 भाग। अगर परलाइट आपके पास उपलब्ध ना हो तो उसकी जगह पर फिल्टर किया हुआ रिवर सैंड आप ले सकते हैं। हालांकि सैंड का उपयोग करने पर सीड स्टार्टर मिक्स थोड़ा भारी हो जाएगा। तीसरी चीज़ जो आपको लेनी है वह है वर्मीक्यूलाइट। यह भी एक सॉइललेस ग्रोइंग मीडिया है जो किसी भी पॉटिंग मिक्स की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी को बढ़ा देता है। इसे भी आपको लेना है 20% की मात्रा में, यानी 10 बराबर भागों में 2 भाग। वजन में यह काफ़ी हल्का होता है, लेकिन अच्छे अमाउंट में पानी को अधिक समय तक होल्ड कर सकता है। अगर वर्मीक्यूलाइट आपके पास उपलब्ध ना हो तो उसकी जगह पर फिल्टर की हुई लीफ मोल्ड यानी सूखी पत्तियों की खाद आप ले सकते हैं। यह भी काफ़ी हल्की होती है, लेकिन अपने वजन से कई गुना ज़्यादा पानी होल्ड कर सकती है। चौथी और आखिरी चीज़ जो इस रेसिपी का पार्ट है वह है वर्मी कंपोस्ट। वैसे तो यह एक यूनिफॉर्म टेक्सचर वाली कंपोस्ट होती है, लेकिन फिर भी इस्तेमाल से पहले इसे फिल्टर कर लें। इसे आपको लेना है सिर्फ 10% की मात्रा में, यानी 10 बराबर भागों में एक भाग। वर्मी कंपोस्ट की जगह आप कोई भी अच्छी क्वालिटी वाला पुराना कंपोस्ट ले सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को बताए गए रेशियो में लेने के बाद अच्छी तरह मिक्स करें ताकि एक यूनिफॉर्म ब्लेंड तैयार हो जाए। इसमें थोड़ा पानी भी ऐड कर लें ताकि मिक्सचर मॉइस्ट हो जाए। इससे उन्हें यूनिफॉर्मली मिक्स करने में आसानी होती है।
तो सीड स्टार्टर की यह पहली रेसिपी तैयार हो गई है। अब मैं आपको दूसरी रेसिपी बताता हूँ, जो विद गार्डन सॉइल है, यानी जिसमें बगीचे की साधारण मिट्टी का इस्तेमाल किया गया है। आप देख सकते हैं फ़िल्टर किया हुआ सॉइल एकदम फ्री फ्लो है। तो सबसे पहली चीज़ जो आपको लेनी है, वह है फ़िल्टर की हुई गार्डन सॉइल थर्टी परसेंट की मात्रा में, यानी दस बराबर भागों में तीन भाग। इसके बाद आपको मिलाना है फोर्टी परसेंट की मात्रा में, यानी दस बराबर भागों में चार भाग, फ़िल्टर किया हुआ रिवर सैंड या नदी की रेत। तीसरी चीज़ जो इस मिक्सचर में आपको ऐड करना है, वह है फ़िल्टर की हुई लीफ मोल्ड, यानी सूखी पत्तियों की खाद ट्वेंटी परसेंट की मात्रा में, यानी दस बराबर भागों में दो भाग। इसके बाद चौथी और आखिरी चीज़ है फ़िल्टर किया हुआ वर्मी कंपोस्ट दस परसेंट की मात्रा में, यानी दस बराबर भाग में एक भाग। इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिलाने के बाद seed_starter_mix की दूसरी रेसिपी तैयार हो जाएगी। फ्रेंड्स, seed_starter_mix की दोनों ही रेसिपीज़, जिनमें से एक सॉइललेस है और दूसरा विद सॉइल है, अब तैयार हो चुके हैं। seed germination के लिए इनका इस्तेमाल करने से पहले इन्हें स्टरलाइज कर लेना चाहिए, ताकि अगर इनके अंदर बैक्टीरिया, फंगस या कोई हार्मफुल पैथोजेंस हों तो वो नष्ट हो जाए। इन्हें स्टरलाइज करने का जो सबसे क्विक मेथड है वह है इनका हीट ट्रीटमेंट। हीट ट्रीटमेंट देने से पहले seed_starter_mix को इवनली मॉइस्ट करें। इसके लिए इसमें पर्याप्त मात्रा में पानी मिलाकर खूब अच्छी तरह मिक्स करें। जब मिश्रण अच्छी तरह भीग जाए तब इसे एक ओवन प्रूफ कंटेनर में रखें और उसके बाद उसे 45 मिनट्स के लिए 150 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर हीट ओवन के अंदर रखें। अगर आपके पास माइक्रोवेव ओवन है तो सिर्फ 10 मिनट के लिए 800 वाट पर माइक्रोवेव करने से भी काम चलेगा। हीट ट्रीटमेंट देने के बाद seed_starter_mix को पूरी तरह ठंडा करें और फिर उसका उपयोग seed germination के लिए कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप किसी वजह से seed_starter_mix का हीट ट्रीटमेंट नहीं कर पाते हैं तब भी एक आसान रास्ता है जिसका उपयोग आप कर सकते हैं। यह आसान रास्ता है मिक्सचर को फंगीसाइड ट्रीटमेंट देना। इस मेथड में 2 ग्राम फंगीसाइड प्रति लीटर पानी के हिसाब से घोल तैयार करें और फंगीसाइड के उस घोल से seed germination mix को अच्छी तरह मॉइस्ट करें। ऐसा करने के बाद seed_starter_mix से फंगस के स्पोर्स पूरी तरह खत्म हो जाएँगे। इससे seed germination का चांस काफ़ी बढ़ जाएगा।
फ्रेंड्स, अब आखिर में एक और सवाल आपके मन में आ सकता है कि जो दो seed_starter_mix मैंने आपको बताए हैं उनमें कौन सा ज़्यादा अच्छा है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि वैसे तो दोनों ही मिक्स seed germination के लिए पूरी तरह सूटेबल हैं, लेकिन सॉइललेस seed_starter_mix हमेशा ही आपको ज़्यादा एश्योरेंस देता है, इसलिए मैं पहला प्रेफरेंस सॉइललेस seed_starter_mix को ही देता हूँ। फ्रेंड्स, अब आगे आने वाले समय में विंटर में उगाए जाने वाले सीड्स को ग्रो करने की ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से seed_starter_mix को तैयार करके आप उसे स्टोर भी कर सकते हैं। लेकिन स्टोर करने से पहले तैयार किए गए seed_starter_mix को पूरी तरह सुखा लें और उसके बाद ही एक एयर टाइट कंटेनर में उसे स्टोर करें। आशा करता हूं कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। अपनी पसंदगी जाहिर करने के लिए कृपया लाइक बटन को प्रेस करें और इसी तरह के ढेरों इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए CITY GARDENING चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नीचे कमेंट बॉक्स में आप अपनी क्वेरी पोस्ट कर सकते हैं। Thank you for watching.